Hello guys, welcome back to AutoTuber. आज हम खड़े हैं 2023 hyundai verna के सामने। इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि verna में क्या-क्या Features वगैरह मिलते हैं जो कि सेगमेंट से अलग हैं। प्लस अगर आपको hyundai verna 2023 परचेज करनी है या इसकी टेस्ट ड्राइव वगैरह करनी है तो शोरूम की आपकी जितनी भी डिटेल्स वगैरह हैं वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है। PRINCE HYUNDAI आके आप इस कार को टेस्ट ड्राइव वगैरह ले सकते हैं, प्लस चला सकते हैं अपने हिसाब से, और जो भी आपके क्वेरीज हैं वो आप सॉल्व कर सकते हैं। फिलहाल मैं इस वीडियो में बात करने वाले हैं इसी कार के बारे में। भाई सबसे ज़्यादा तो इसके लुक्स जो चेंज हुए हैं उसके कारण बहुत सारे यूज़र्स अट्रैक्ट हो रहे हैं इस कार की तरफ, और इसमें जो Features हैं ना वो भर भर के दिए गए हैं। बात करते हैं इसी के बारे में। सबसे पहले शुरू करते हैं वॉक अराउंड से। करते हैं वॉक अराउंड से रियर से मैं शुरू करूं, यहाँ पे सबसे पहले आप देख पाएंगे चेंजेस। अब इसके लुक्स में आप देखिए भाई, पीछे से ये पूरी एक कूपे डिज़ाइन वाला जो feel होता है ना वो कहीं ना कहीं दे रही है। और आपने इलेंट्रा देखी होगी जो इंडिया के बाहर आती है, सेम वैसा कुछ यहाँ पे डिज़ाइन दिया गया है। मतलब अगर बात करें एक सेगमेंट की बात की तो मतलब इस सेगमेंट में आपको ऐसा डिज़ाइन प्लस एक दूर से अगर लुक की मैं बात करूँ ना तो कहीं ना कहीं ये ऑडी और BMW जैसा feel दे देती है आपको। सबसे पहले रियर में जो देखेंगे verna की बैजिंग आपको इंटीग्रेटेड मिलेगी, यहाँ अंदर ग्लास के अंदर दी गई है ये। और जितना भी क्रोम था इस कार में, जैसे मैं आपको दिखाऊं, आपको वेन्यू में देखने को मिल रहा है ये क्रोम, ये क्रोम, तो अब पूरा क्रोम हटा के एक सैटिन फिनिश कर दिया गया है। क्रोम सारे जगह से इतने भी एलिमेंट हैं। साइड में बात करूँ डोर हैंडल की, और ये जो क्रीज लाइन आती है उन सबसे भी ना क्रोम हटा दिया गया है। तो रियर में बात करते हैं क्या क्या Features वगैरह आपको देखने को मिलते हैं। सबसे पहले verna जैसे मैंने आपको बताया, और ये कनेक्टेड टेल लैंप है, यहाँ से मिलेगा इधर से पूरा ये एलईडी आपको वेन्यू में भी देखने को मिलने लगा है, और ऑरा में भी वो ग्लो नहीं होता है, ऑरा और आई टेन की मैं बात करूँ, लेकिन हाँ कनेक्टेड सा ज़रूर दिखता है, लेकिन यहाँ पे ये ग्लो भी होता है। ये ब्रेक लाइट भी एलईडी दी गई है, पूरा एलईडी टेल सेटअप दिया गया है। बस यहाँ पे आपको टर्न इंडिकेटर और जो रिवर्स लाइट है वो आपको हेलोजन मिलने वाली है। फिलहाल में जो वेरिएंट है हमारे साथ ये SXO top model बिल्कुल, जो कि आपको पेट्रोल टर्बो इंजन के साथ आता है। टर्बो इंजन की खासियत की बात करेंगे, प्लस इसमें जो एक्स्ट्रा Features है उसके बारे में बात करेंगे। और इसके एक्स Showroom Price की बात करूं तो लगभग सत्रह लाख अस्सी हज़ार रुपये आपको इसकी एक्स Showroom Price दिखती है, और ऑन रोड आते आते ये बीस लाख रुपए समथिंग की पड़ जाती है। तो इस Price सेगमेंट में आपको क्या क्या चीज़ें मिलती हैं उसके बारे में मैं बता दूंगा। चार जो रियर सेंसर हैं वो दिए गए हैं यहाँ पे, बैक कैमरा की प्लेसमेंट इधर है, और नीचे जो वाइट कलर है ना, जैसे जो इसका डिफ्यूज़र है ये यहाँ पे आपको वाइट कलर मिलेगा, पीछे डुअल टोन बम्पर का ये फिनिश देता है। रिफ्लेक्टर आपको नीचे देखने को मिल जाएंगे, ये दिए गए हैं रिफ्लेक्टर्स। और ये जो पियानो ब्लैक सी फिनिश दी गई है ना, वो काफ़ी अपीलिंग बना देती है इसके लुक को। कमेंट सेक्शन में बताइएगा आपको इसका लुक रियर का आ, कैसा लगा, आपके ओपिनियंस क्या हैं। ये था इसका रियर का लुक। और अगेन यहाँ पे आपको दिखाएं, कोई स्पॉइलर तो नहीं है, लेकिन ये जो इसकी क्रीज लाइन है ना, ये आप देखिए एक स्पॉइलर का feel दे देती है कहीं ना कहीं। ओवरऑल गाड़ी में क्रीज जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ा दी गई हैं और ओवरऑल लुक जो देता है ना वो एक स्पोर्ट कार वाला देता है। रियर में आपको डिफॉगर मिल जाएगा, शार्क फिन एंटीना मिलेगा ब्लैक कलर में, हाई माउंटेड टेल लैंप यहाँ है। और बूट की अगर बात करें तो रिक्वेस्ट सेंसर आपको बूट के लिए पीछे ही दिया गया है इधर, और कुछ इतना आपको बूट मिलता है। सेगमेंट का सबसे बड़ा बूट स्पेस यहाँ पे आपको दिया गया है, ऑफर होता है। और नीचे आपको जितने भी इसके टायर वगैरह वो दिए गए हैं। टायर सेक्शन की अगर बात करें तो one eighty five sixty five R fifteen inch का इसमें आपको नॉर्मल व्हील मिलेगा, कोई भी एलॉय व्हील नहीं है। तो यहाँ पे नॉर्मल व्हील की प्लेसमेंट दी गई है इसके नीचे। और जो एक्चुअल टायर्स लगे हैं कार में उसकी अगर बात करें तो इधर पे आपको ब्लैक कलर में एस एक्स ऑप्शनल वेरिएंट, जैसे मैंने आपको बताया टर्बो में, उसमें जो टायर मिलते हैं वो two hundred five fifty five R sixteen inch के मिलते हैं, और इसमें जो अंदर रखा गया है वो एक इंच छोटा मिलता है। ये है इसका कुछ साइड का लुक। एक बार कमेंट सेक्शन में बताइएगा ये भी आपको कैसा लगा। प्लस जो इसके डोर हैंडल हैं वो आपको क्रोम से हटा के सैटिन फिनिश, सैटिन क्रोम, जो मैट क्रोम कहूँगा मैं, वैसे दिए गए हैं। ये आता है यहाँ पे आपको ब्लाइंड स्पॉट मॉनिटर भी मिल जाता है। कोई भी कार वगैरह साइड से आएगी तो ये ग्लो करेगा तो बता देगा अगर आपके साइड में कोई कार है उसे आपको ओवरटेक करना है, तो ब्लाइंड स्पॉट मॉनिटर जैसे Features भी इसमें ऐड कर दिए गए हैं।
आप देखो इस सेगमेंट की जितनी भी गाड़ियां हैं उनसे कहीं ना कहीं आपको बड़ी, ज़्यादा चौड़ी और लेंथ विड्थ सारी चीज़ों में ना काफ़ी बेटर दिखेगी। रिक्वेस्ट सेंसर आपको डोर्स में मिल जाते हैं, ड्राइवर और को पैसेंजर साइड, और ऊपर आपको सनरूफ भी देखने को मिल जाता है। बहुत सारे रूमर्स आ रहे थे कि इसमें शायद पैनोरामिक सनरूफ आ सकती है, लेकिन अभी इसमें आपको सनरूफ ऐसी ही दी गई है। साइड के क्रीजेस आप एक बार देखिए, जितने जो कट्स है ना वो कहीं ना कहीं इस कार को स्पेशल लुक दूर से दे देते हैं। मतलब आप देखोगे ना रियर से इसको तो एक स्पोर्ट्स कार वाली पूरी फीलिंग देंगे। यहाँ पे ओ आर वी एम में ही आपको टर्न इंडिकेटर मिलेगा, और ओ आर वी एम में भी आप कट्स देखो, ये लाइन बॉडी लाइन आपको अलग दिख रही होगी, और ये जो बॉडी लाइन है ये इधर पूरा और उधर मैच होती हुई अलग दिख रही होगी। जैसे मैंने आपको बताया ये ऑटोमेटिक डीसीटी ट्रांसमिशन है। अगर आपको एडास फंक्शन चाहिए ना इस कार में तो केवल आपको टॉप के दो वेरिएंट्स में मिलेगा जो कि ऑटोमेटिक में ही आते हैं। तो वो कहीं ना कहीं एक चीज़ है कि हाँ आपको टॉप के दो वेरिएंट्स तक वो लिमिटेड रखा गया है। फ्रंट में रेड कलर के आपको जो कैलिपर हैं वो पेंटेड दिख जाएंगे, जैसे कि मैंने आपको बताया ये टर्बो वेरिएंट है इसलिए। और रियर में नॉर्मल पेंटेड नहीं है लेकिन नॉर्मल आपको दिखते हैं, एक बार मैं दिखा दूँ।
तो नॉर्मल आपको रियर में डिस्क ब्रेक ही दिए गए हैं। तो बात करते हैं इसके फ्रंट के लुक के बारे में। साइड का ये वॉक अराउंड था। फ्रंट से भाई एक बार मैं डी आर एल्स इसकी जला के दिखा देता हूँ। ये है इसका फ्रंट का लुक। फ्रंट के जो लुक है उसके बारे में बहुत सारी ऐसी चीज़ें आ रही थी। अपना अपना ओपिनियन है, किसी को बहुत ज़्यादा अच्छा लगा, किसी को डिसेंट लगा। आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा आपको कैसा लगता है इसका फ्रंट का लुक। ये जो ह्यूमैनिटी लाइन है ना, आगे भी है पीछे भी है, एक बार कनेक्टेड मतलब लुक देती है। पूरा Hyundai का लोगो आपको सामने मिलेगा। हेलोजन हेडलैम्प मिलेंगे, नीचे दिए गए हैं। और ये जो है ये ये एलईडी आपको हेडलैम्प का सेटअप मिल जाएगा और इंडिकेटर वगैरह आपको हेलोजन मिलेंगे। फ्रंट में आपको दो पार्किंग सेंसर और जैसे मैंने आपको बताया रेडार इसमें दिया गया है क्योंकि ये एडास में आती है, ये इसका रेडार सेंसर इधर दिया गया है। पूरा ओवरऑल लुक काफ़ी मतलब इन्हेंस कर दिया गया है पहले की तुलना में और बहुत सारे लुक में ये चेंजेस किए गए हैं। जो इसके जो और कलर्स आते हैं, अगर मैं आपको दिखाऊं एक बार, आ, ये कलर है जिसमें आपको फ्रंट में वाइट नहीं दिखता है, वो कुछ ऐसा लगता है। उसमें जो हेडलैम्प है, यूनिट है और जो इंडिकेटर की प्लेसमेंट है वो उतनी ज़्यादा अलग समझ में नहीं आती। लेकिन वहीं वाइट कलर अगर आप देखेंगे, एक बार मैं दिखाऊँ सामने से, तो फ्रंट में ये जो लुक्स है ना वो काफ़ी अलग दिए गए हैं और वाइट कलर में स्पेशली ये एक अलग से फिन्स वाला फील देते हैं। तो आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा आपको ये कलर में ये लुक ज़्यादा पसंद है कि उस कलर में आपको वो लुक ज़्यादा पसंद है। तो यही था फ्रंट का वॉक अराउंड। फ्रंट में क्या क्या चीज़ें मिलती हैं वो आपको बता दी। Hyundai का लोगो जैसे बीच में दिया गया है और हुड्स में भी भाई एक बार कट्स दिखाऊं आपको। जैसे मैंने आपको बताया स्पोर्टी करने के लिए ये जो चीज़ें ऐड कर दी गई हैं ना, ये काफ़ी कहीं ना कहीं कार को एक लुक को ओवरऑल प्रीमियम फिनिश देती हैं। और जैसे मैंने आपको बताया अगर आप हायर सेगमेंट की कार्स को देखेंगे फिर इसको लुक को देखेंगे तो कहीं ना कहीं Hyundai की कार आपको लगेगी नहीं, काफ़ी अप मार्केट फील देती है। एक बार मैं इसका हुड ओपन करके दिखा देता हूँ और क्या क्या Features वगैरह मिलते हैं, प्लस इंजन स्पेसिफिकेशन क्या है उसके बारे में बात करते हैं। क्या है भाई हुड की हैवीनेस अगर मैं बताऊं भाई काफ़ी हैवी हुड है और एक हाथ से ना आप लिफ्ट करने में आपकी अच्छी खासी कसरत भी हो जाएगी। इंसुलेशन यहाँ पे दिया गया है। ये है इसका 1.5 लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन और इसके पावर एंड टॉर्क रेशियोज की बात करें तो 158 bhp की ये पावर जनरेट करता है, 253 न्यूटन मीटर का ये टॉर्क जनरेट करता है। तो काफ़ी टॉर्की इंजन है, चलाने में अगर मैं बात करूं तो काफ़ी सही लगने वाला है। और अगर आप ड्राइविंग वगैरह प्लेजर एंजॉय करना चाहते हैं भाई ऑटोमेटिक में ना पेडल शिफ्टर के साथ ये काफ़ी एक एक्सपीरियंस मतलब स्पोर्ट्स कार वाली फीलिंग दे ही देगा। यहाँ पे आपको टर्बो इंजन की बैजिंग मिल जाएगी और भाई इंजन हुड की ना हैवीनेस काफ़ी अच्छी है। तो इसको मैं बंद करता हूँ और बात करते हैं इसके इंटीरियर के बारे में। इंटीरियर बढ़ने से पहले मैं इसकी की दिखा देता हूँ, लेकिन उसके पहले कमेंट सेक्शन में बताइएगा आपको इसका एक्सटीरियर का लुक कैसा लगा। और अगर आपको कार लेनी है तो शोरूम की जितनी भी डिटेल्स वगैरह है ना वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है। इंटीरियर में बढ़ते हैं, उसके पहले मैं आपको की दिखा दूँ। और एक चीज़ और, एडास जो मैं फीचर आपको बता रहा था हाई एंड मॉडल में अवेलेबल है, ये इसका यहाँ पे ये सेंसर दिया गया है और रेडार सेंसर आपको मैंने आगे दिखा दिया। तो यहाँ पे आपको रिमोट में बात करूँ, लॉक अनलॉक और कार स्टार्ट कर का बटन मिल जाएगा। अगर आप इसे होल्ड किए रहेंगे तो कार आपकी स्टार्ट हो जाएगी। और ये बूट ओपन भी आप इसी से कर सकते हैं सेम। इंटीरियर में बात करें, इंटीरियर में सबसे पहले डोर्स की मैं बात कर लेता हूँ। तो इधर आपको ना सॉफ्ट टच लेदर दिया गया है।
इधर पे यहाँ पे आपको रेड कलर की इंसर्ट्स दिखेंगे। जैसे मैंने आपको बताया ये टर्बो वेरिएंट है तो रेड कलर के इंसर्ट जैसे आपको ब्रेक कैलिपर्स में मिलेंगे, वैसे ही आपको सेम टच इंटीरियर में मिलेगा। ये रेड आप लाइंस देख पा रहे हैं, इंटीरियर में अच्छे से दिखा दूंगा। सबसे पहले साइड की डोर की बात करें, क्रोम डोर हैंडल्स मिलते हैं। अगेन जैसे मैंने आपको बताया कि क्रोम सारी जगह से हटा दिया गया, सैटिन फिनिश मिलेगी। और यहाँ पर भी ना एक अलग सा टेक्सचर ऐड किया गया है पूरे में। तो अगेन ये जो टेक्सचर है ये केवल टेक्सचर नहीं, यहाँ पे आपको एम्बिएंट लाइटिंग भी मिलेगी। एक बार मैं जला के दिखाऊंगा वो, और ये पूरी एम्बिएंट लाइटिंग आपको मिल जाती है। डोर्स में यहाँ सारे कंट्रोल्स ओ आर वी एम के, पावर विंडोज़ के कंट्रोल, ऑटो अप एक ही में आता है ड्राइवर साइड, और दो बॉटल होल्डर्स मिलेंगे, वन लीटर और हाफ लीटर की बॉटल आराम से आएगी। यहाँ पे आप कुछ सामान वगैरह स्पेस दिया गया, कुछ रख सकते हैं। बात करें अगर इसकी सीट्स की तो एट वे एडजस्टमेंट सीट मिलेगी, वो भी इलेक्ट्रॉनिकली आप इसे एडजस्ट कर सकते हैं इधर से, ये आगे पीछे इसको इलेक्ट्रिकली कर सकते हैं। प्लस हाइट एडजस्ट करने के लिए ना आपको ये लीवर दिया गया है, तो ऐसे कुछ एडजस्ट कर सकते हैं। अंदर बैठते हैं और बात करते हैं बाकी सारी चीज़ों की। तो यहाँ सबसे पहले बात करेंगे अगर स्टीयरिंग व्हील के बारे में, तो Hyundai का लोगो बीच में है। आ, एक चीज़ मुझे लगी यहाँ पे फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग ना ऐड कर देना चाहिए था, क्योंकि आई ट्वेंटी वगैरह में आपको फ्लैट बॉटम मिल जाता है, लेकिन ठीक है, डिसेंट लुक है, एलिगेंट लुक है। और ये रेड स्टिचेस जैसे आपको देखने को मिलेंगे, जैसे मैंने आपको बताया ये टर्बो वेरिएंट है, इसलिए एडास के जो फंक्शन के स्विचेस हैं वो इधर लेफ्ट साइड में, राइट साइड में आपको वॉल्यूम कंट्रोल और इंफोटेनमेंट स्क्रीन के कंट्रोल्स मिल जाएंगे। एक बार इसकी बात करते हैं भाई, सबसे अच्छी चीज़ मुझे इसका इंफोटेनमेंट स्क्रीन लगी, प्लस ये जो ड्राइवर ओरिएंटेड आपको इसका क्लस्टर मिलता है ना, वो काफ़ी प्रीमियम है। पेडल शिफ्टर्स आपको इधर मिल ही जाते हैं। अगेन नीचे आपको दिखाऊं तो जैसे टर्बो वेरिएंट है ना, नीचे आपको स्पोर्टी फील ऐड करने के लिए ये सारी चीज़ें दी गई हैं। इधर वगैरह आपको लीवर दिया गया है, रियर बूट ओपन कर सकते हैं फ्यूल लिड के लिए। ऑटो स्टार्ट स्टॉप बटन यहाँ पे है, ट्रैक्शन कंट्रोल ऑन और ऑफ कर सकते हैं। यहाँ पे आपको अगेन सॉफ्ट टच मटेरियल दिया गया है, ये स्टिचिंग दिख रही होगी आपको। स्टार्ट स्टॉप बटन इधर प्लेस्ड है। और ये है इसकी एसी वेंट्स। एसी वेंट की आप एक बार डिज़ाइन देखो, कहीं ना कहीं ये एक कनेक्टेड फील देते हैं, मतलब अलग नहीं लगते हैं कि जैसे और कार्स में है अलग दे दिया इधर उधर, ये कनेक्टेड आपको मिलता है और ये कहीं ना कहीं आपको आई ट्वेंटी में भी मिल जाता है, तो वो काफ़ी अच्छी चीज़ है। स्टार्ट करते हैं कार को और क्या क्या चीज़ें आपको मिलती हैं उसके बारे में बात करते हैं। तो स्टार्ट करने के लिए जैसे मैंने आपको बताया यहाँ बटन दिया गया है, ये स्टार्ट हो चुकी है यहाँ पे। तो यहाँ पे अगर स्टीयरिंग व्हील की बात करें तो ये एडजस्टमेंट के साथ आती है, इसे हाइट वगैरह आप एडजस्ट कर सकते हैं, इधर से हाइट वगैरह एडजस्ट होती है और टेलीस्कोपिक और टिल्ट दोनों ही मिलता है जैसे मैंने आपको बताया। यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात करें ना, काफ़ी अच्छा टच, काफ़ी अच्छा एलईडी आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलेगा और काफ़ी अच्छी फील देता है। एक ये लगेगी नहीं इस सेगमेंट की कार है। कार है, सारे Features आपको मिलते हैं। लेन असिस्ट वगैरह आप जैसे मैंने आपको बताया यहाँ से एक्टिवेट वगैरह कर सकते हैं और जितने भी Features हैं एडास वाले वो आप सारे यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। लेफ्ट साइड आपको वाइपर्स के कंट्रोल, राइट साइड आपको इंस्ट्रूमेंट के कंट्रोल मिल जाएंगे जो कि ऑटोमेटिक दोनों दिए गए हैं और ऑटोमेटिक आपको आई आर वी एम मिलेगा, इधर प्लेस्ड है। और सनरूफ की बात करें तो ये आपको कुछ इतनी सनरूफ मिलती है, इलेक्ट्रॉनिक एडजस्टमेंट वाली, ऑटोमेटिक आई आर वी एम मैंने आपको बता दिया। और यहाँ पे लाइट्स वगैरह की प्लेसमेंट दी गई है, एल ई डी लाइट्स हैं।
अब यहाँ पे मैं बात कर लूँ, जैसे मैंने आपको बताया था ना एम्बिएंट लाइटिंग, एक बार देखो आप ये डोर्स पे, और ये पूरी आपको एम्बिएंट लाइटिंग यहाँ मिल रही है, ये दी गई है इधर, और यहाँ पे अगेन ये डोर पे भी। तो ये काफ़ी अच्छे लुक को बना देती है, लुक इन्हेंस कर देती है। और मैं बात कर रहा था इसके टच स्क्रीन के बारे में, टेन इंच का इसमें आपको टच स्क्रीन मिलेगा। और एक बार मैं फ्लुएंसी दिखाऊँ ना भाई, देखो आप कितना ज़्यादा स्मूथ प्लस कितना ज़्यादा रिस्पॉन्सिव टच स्क्रीन है। ये देखो ब्लू लिंक टेक्नोलॉजी वगैरह सारी मिल जाती है स्टॉप वेरिएंट में, जियो फेंसिंग वगैरह सारी Features मिल जाते हैं। अब एक अलग चीज़ verna के बारे में, यहाँ पे जो कंट्रोल्स दिख रहे हैं ना ये अभी एसी के हैं, अब इसे आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो। अब ये जो कंट्रोल्स हैं ना ये आपके इंफोटेनमेंट स्क्रीन के कंट्रोल्स बन चुके हैं, और वापस से अगर आपको इसको चेंज करना है ना तो ये वापस से बन चुके हैं कंट्रोल इसके एसी के। तो यही सारी चीज़ें हैं। ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल आपको मिलता है। यहाँ पे अगेन आप देखोगे एक अलग फीचर, जो सीट्स है इसकी वेंटिलेटेड फंक्शन के साथ आती हैं, साथ ही साथ ये हीटेड के साथ भी आती हैं। तो मतलब भाई अगर आप और कोई कार ले रहे हो तो वहाँ केवल आपको वेंटिलेटेड फंक्शन मिलेगा, लेकिन यहाँ पे आपको हीटेड भी मिल रहा है, वो काफ़ी अच्छी चीज़ है। फिर अगर बात करें इसके ग्लव बॉक्स के बारे में, कुछ इतना बड़ा आपको ग्लव बॉक्स मिलेगा, काफ़ी मतलब डीप है, सफिशिएंट अमाउंट की स्टोरेज ऑफर की गई है। इधर आप बात करेंगे शेड्स के बारे में तो ऐसा कुछ शेड मिलता है जिसमें आपको साथ ही साथ मिरर की प्लेसमेंट भी मिल जाती है। लाइट वगैरह कोई भी प्लेस नहीं है इसमें, केवल आपको मिरर की प्लेसमेंट मिलेगी। और वही चीज़ अगर बात करें इस साइड में तो इधर भी आपको मिरर की प्लेसमेंट मिल जाती है, तो ये दी गई है, तो काफ़ी अच्छी चीज़ है। आप यहाँ पे टिकट होल्डर वगैरह भी दिया गया है, यहाँ पे टिकट भी आप माउंट कर सकते हैं। सनरूफ आपकी यहाँ से ओपन होती है, ये यहीं से आप ओपन वगैरह कर सकते हैं। लाइट जैसे मैंने आपको दिखाई दी है। और सेंटर कंसोल की बात करें तो इधर आपको ट्वेल्व वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट देखने को मिल जाता है, ये दिया गया है, इसे मैं ओपन करूं अगर तो ये है ट्वेल्व वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट। इधर आपको टाइप सी दिया गया है, यूएसबी टाइप आपको इधर दिया गया है। अगेन मैं बताऊं ये वायरलेस चार्जिंग सपोर्ट करता है ये वाला मॉडल, तो यहाँ पे आपको वायरलेस चार्जर भी दिया गया है। इधर ड्राइविंग मोड्स आपको दिए गए हैं, प्लस ये कैमरे की व्यू, आप यहाँ पे व्यू चेक कर सकते हैं कैमरे के, और यहाँ से आप चेंज वगैरह भी कर सकते हैं। एकदम आपको नीचे का व्यू चाहिए तो ये आपको नीचे का व्यू भी प्रोवाइड कर देगा, ये दिया गया है। डिसेंट Features मिल जाते हैं। पार्क आप असिस्ट फ्रंट पार्किंग कैमरा यहाँ से आप ऑन ऑफ कर सकते हैं आप। साथ ही साथ यहाँ पे आपको जैसे गियर लेवर की बात करें तो डीसीटी ट्रांसमिशन आता है, यहाँ से आप चेंज वगैरह कर सकते हैं। यहाँ पे आपको रेड स्ट्रिप्स मिल जाएंगी। इधर आपको ऑटोमेटिक पार्किंग ब्रेक जो इलेक्ट्रिक पार्किंग ब्रेक है वो मिलेगा, इंगेज या डिसएंगेज आप यहीं से कर सकते हैं। और ऑटो होल्ड का फंक्शन भी मिल जाता है। अगेन यहाँ पे आपको एक कप होल्डर दिख रहा होगा, लेकिन यहाँ पे इधर आप इसको प्रेस करेंगे तो ये इधर आपको दो कप होल्डर्स मिल जाते हैं। इसे आप वापस कर सकते हैं और इसे प्रेस करने पे ये वापस आ जाता है। तो ये काफ़ी अच्छा फीचर मुझे पर्सनली लगा। कमेंट सेक्शन में बताइएगा आपको एक फीचर कैसा लगता है। इधर आप आर्मरेस्ट देख पाएंगे, सफिशिएंट अमाउंट की स्टोरेज दी गई है। आर्मरेस्ट स्लाइडेबल भी है, ये स्लाइड वगैरह कर सकते हैं। तो ये थी इसकी सामने की चीज़ें, क्या क्या चीज़ें मिलती हैं, रियर सीट कंफर्ट वगैरह कैसा है उसके बारे में बात कर ले हैं। फ्रंट में जितनी भी चीज़ें मिलती हैं ना, कैसी लगी आपको कॉमेंट सेक्शन में बताइएगा। सीट्स वगैरह भाई काफ़ी कुछ नहीं है, इलेक्ट्रॉनिक एडजस्टमेंट के साथ आती हैं, तो वो एक प्लस पॉइंट आपको मिल जाता है। बैठते हैं इसके रियर की सीट में और बात करते हैं क्या क्या चीज़ें आपको रियर की सीट में मिलती हैं, कंफर्ट वगैरह कैसा है। इधर आपको थाई सपोर्ट वगैरह काफ़ी डिसेंट दिया गया है, थाई सपोर्ट।
लेग रूम पीछे वाली सीट में क्या मिलता है उसके बारे में बात कर लेते हैं। ये इसका रियर का डोर वगैरह सेम वही डोर मिलते हैं जो आपको आगे मिलते हैं। सैटिन फिनिश यहाँ मिलेगी, एक लीटर की बॉटल आराम से आएगी। ये इसका पावर विंडो का कंट्रोल। अब भाई आप देखो एक बार लेग रूम चेक करो, काफ़ी अच्छा है। और हेडरूम आप चेक करो, काफ़ी अच्छा है, छः फुट के हिसाब से। ग्रैब हैंडल मिल जाता है यहाँ पे, आपको अपना कुछ भी सामान टांग सकते हैं, कोट वगैरह हैंग करना है तो वो काफ़ी अच्छा मिलेगा, इजी रहेगा। और यहाँ पे आपको लाइट की प्लेसमेंट मिलेगी जो कि एलईडी है। अगेन अब मैं बात करूँ इसके रियर सीट कंफर्ट की, सिटिंग एंगल जो है ना भाई वो काफ़ी अच्छा दिया गया है। मतलब एक मतलब फील में बताऊँ ना, लग्जरी वाली आती है। हेडरेस्ट आपको एडजस्टमेंट वाले मिलेंगे, बीच में आपको कोई भी हेडरेस्ट नहीं मिलता है। यहाँ आपको शेड मिल जाता है इधर की तरफ, और आर्मरेस्ट आपको यहाँ पे दिया गया है जो कि दो कप होल्डर के साथ आता है। ये अभी पैक है फिलहाल में, तो यही सारे Features मिलते हैं। और ये इसका रियर का कंफर्ट, सीट कंफर्ट मैं अगर प्रैक्टिकली बताऊँ काफ़ी कंफर्टेबल है। एसी के वेंट्स आपको मिल जाते हैं, यहाँ आपको दो चार्जिंग पोर्ट्स मिलेंगे जो कि टाइप सी हैं। तो यही सारी चीज़ें मिलती हैं। तो फिलहाल में इस वीडियो में इतना ही था hyundai verna के बारे में, 2023 के बारे में। कैसी लगी आपको एक कार कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और फिलहाल में जितने भी Features वगैरह मिलते हैं, एक्स शोरूम Price जैसे मैंने आपको बताया, ऑन रोड आते आते ना ये 20 लाख प्लस जाती है। तो इस Price सेगमेंट में ना बेस्ट Features हैं। सनरूफ आपको मिलता है, एम्बिएंट लाइटिंग मिल जाती है, वेंटिलेटेड और हीटेड सीट्स मिल जाती हैं, जो कि एक फीचर ना अपर सेगमेंट की गाड़ियों का है। तो सेफ्टी Features के सेफ्टी वाइज भी आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा क्या क्या Features आपको अपग्रेड कर दिए हैं Hyundai ने। सेफ्टी वाइज भी काफ़ी अच्छी है। हुड जैसे मैंने आपको बताया, जो build quality, seat quality in fact मैं करूँ वो काफ़ी अच्छी समझ में आ रही है। तो कैसी लगी आपको ये कार कमेंट सेक्शन में बताइएगा। फिलहाल मैं इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, और शोरूम की जितनी भी डिटेल्स वगैरह आगे मैं बता दूँ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएंगी, वहाँ पर आप कार को आके परचेज भी कर सकते हैं। मिलते हैं किसी और वीडियो में, फिलहाल मैं इस वीडियो में इतना ही। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।